नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मस्त और बिंदास तरीके से, शानदार और जानदार तरीके से जुड़े रहिए, बिल्कुल मस्त वाले मोला वाले तरीके से। चलिए दोस्तों, बात कर रहे हैं हम मस्त वाली। आज दिनांक छह तारीख भैया दूज की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। आपने दीपावली और गोवर्धन का जो पर्व है बड़े अच्छे धूमधाम तरीके से मनाया होगा। और जो पांच दिनों का जो त्योहार है, अब आप कहेंगे गुरुजी ये पांच दिनों का त्योहार कौन सा था, तो अब त्योहार की तिथियां आपको पता है, क्योंकि आप त्योहार पहले से मनाते हुए आज छह तारीख भैया दूज पर पहुंचे हैं। तो आपको उसका मैं एक थोड़ा सा हिंट दे देता हूं, एक थोड़ी सी क्लिप बता देता हूं ताकि आपको और अच्छा लगेगा। तो देखिए दोस्तों, फटाफट आ जाइए एक बार, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न राजस्थान पुलिस को लेकर ऐप डाउनलोड करिए। इस प्रश्न के साथ, इस प्रश्न से पहले, इस प्रश्न से पहले हम एक चीज पढ़ने की कोशिश करते हैं। देखिए, क्योंकि आप अब उस जगह पहुंच चुके हैं, मस्त वाली जगह पे। दोस्तों देखिए, पांच दिन का त्योहार, कितने दिन का त्योहार बेटा? पांच दिन का त्योहार है। कौन सा? दीपावली। गुरुजी कौन सा है ये तो पता चले। बिल्कुल बेटा, वही तो बता रहा हूं मैं, वही तो बताने की कोशिश की जा रही है। तो देखिए, चलिए, पांच दिवसीय त्योहार कौन सा मनाया है हमने? पांच दिवसीय त्योहार की बात करें तो एक बार एग्जाम में पूछा गया पांच दिवसीय त्योहार के बारे में। अब पांच दिवसीय त्योहार के बारे में जब एग्जाम में पूछा गया तो आपको तिथियों के हिसाब से याद रखना है। जैसे देखिए, पांच दिवसीय त्योहार की शुरुआत कब होती है, तो देख लिए, पांच दिवसीय त्योहार की शुरुआत होती है धनतेरस से। किससे होती है? धनतेरस से पांच दिवसीय त्योहार की शुरुआत होती है। धनतेरस के बाद देखिए आप सेकंड नंबर पर फिर मनाई जाती है रूप चतुर्दशी, जिस दिन महिलाएं अपना श्रृंगार करती हैं, रूप चतुर्दशी, ठीक है। तीसरे नंबर पर जो त्योहार मनाया जाता है, एक, दो और तीन, तीसरे नंबर पर जो त्योहार मनाया जाता है वो आपकी मनाई, जो आपने अभी अभी त्योहार मनाया पिछले समय, वो था दीपावली। दीपावली के बाद चौथे नंबर पर जो त्योहार है वो आपने कल ही मनाया है, अभी अभी कल ही आपने अन्नकूट खाया है, तो उसका नाम क्या है? गोवर्धन पूजा। कौन सी पूजा? गोवर्धन पूजा का त्योहार भी आपने मना लिया। अब आज जो त्योहार आया है उसको कहा जाता है भैया दूज। क्या कहा जाता है बेटा? उसे भैया दूज कहा जाता है। तो ये जो पांच दिवसीय जो त्योहार है ना, ये पांच दिवसीय जो त्योहार है ये बिल्कुल आपको यहाँ पर पता है।
अब आपसे एग्जामिनर जो चीज पूछेगा, एग्जामिनर आपसे पूछेगा भाई साहब ये कब कब मनाए जाते हैं, दीपावली कब मनाई जाती है, रूप चतुर्दशी कब मनाई जाती है, धनतेरस कब मनाई जाती है, गोवर्धन पूजा कब मनाई जाती है और भैया दूज कब मनाई जाती है। ठीक है, ये आपसे पूछ लेगा। तो धनतेरस देखिए कार्तिक के महीने में, बिल्कुल सभी त्योहार कार्तिक माह में आएंगे, तो कार्तिक में कृष्ण पक्ष की, कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को, कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को क्या मनाई जाती है? तो कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी को धनतेरस मनाई जाती है। क्या मनाई जाती है? धनतेरस मनाई जाती है कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी को। अब कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी को धनतेरस मनाई जाती है। इसी के अगले दिन कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी, कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को क्या मनाई जाती है? कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को रूप चतुर्दशी मनाई जाती है, जिसे छोटी दीपावली, जिसे काणी दीपावली भी कहा जाता है। दीपावली का त्योहार मनाया जाता है कब? तो देखिए दीपावली का त्योहार मनाया जाता है कार्तिक अमावस्या को। दीपावली का त्योहार कब मनाया जाता है? कार्तिक अमावस्या को मनाया जाता है दीपावली का त्योहार। उसके बाद वापस आ जाइए, गोवर्धन पूजा आपने कल मनाई है। कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन अमावस्या कहलाता है, तो कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन यहां से गुजर चुका है। <clears throat> तो कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन अगर यहां से गुजरा है तो देखिए गोवर्धन पूजा, और गोवर्धन पूजा के बाद नया पक्ष प्रारंभ हो गया है, तो यहां पर क्या कहलाएगा? कार्तिक शुक्ल एकम। क्या कहलाएगा दोस्तों? कार्तिक शुक्ल एकम को गोवर्धन पूजा, कार्तिक शुक्ल एकम को गोवर्धन पूजा मनाई जाती है। कार्तिक शुक्ल एकम को गोवर्धन पूजा मनाई जाती है। यह आपको अच्छे से ध्यान रखिएगा। और जो त्योहार आप आज मना रहे हैं, जो भैया दूज मना रहे हैं, अपने भाई अपनी बहनों के लिए वस्त्र ले जा रहे हैं, उनके ससुराल जा रहे हैं और भैया दूज का प्रोग्राम निभा रहे हैं, तो भैया दूज मनाई गई कार्तिक के महीने में। भैया दूज मनाई गई कार्तिक के महीने में। कार्तिक के महीने में पक्ष कौन सा? शुक्ल। और दूज से तो आपको पता लग ही गया द्वितीया। तो ये पांचों वाला जो सिनेरियो है ना, ये आपको बड़े अच्छे तरीके से याद रखना है। तो पांच दिवसीय त्योहार, कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी, रूप चतुर्दशी, कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को दीपावली, कार्तिक अमावस्या को गोवर्धन पूजा, कार्तिक शुक्ल एकम को, और भैया दूज कार्तिक शुक्ल द्वितीया को मनाई जाती है। तो ये सारी की सारी बातें आपको अच्छे तरीके से याद रखनी होंगी, ये आपके एग्जाम्स में पूछी जा सकती हैं बिना किसी परेशानी के। चलिए अब आइए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। मलीर प्रिंट का संबंध है, मलीर प्रिंट, अजरक प्रिंट और मलीर प्रिंट। अजरक प्रिंट देखो दोस्तों मेरे चुलबुलों, अजरक प्रिंट और मलीर प्रिंट, ठीक है। तो मलीर प्रिंट का संबंध है अजरक प्रिंट और मलीर प्रिंट। तो मलीर प्रिंट का संबंध है बूंदी से, सांगानेर से, उदयपुर से या बाड़मेर से। तो मलीर प्रिंट का संबंध है दोस्तों आपके बाड़मेर से। और बाड़मेर में भी एक स्थान है, स्थान का नाम क्या है? बालोतरा। बाड़मेर में भी क्या है? स्थान का नाम है बालोतरा। बालोतरा बाड़मेर से मलीर प्रिंट का संबंध है। बालोतरा बाड़मेर से मलीर प्रिंट का संबंध है, यह आपको पता होना चाहिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दो। राजस्थान का कौन सा शहर बेल बूटों की छपाई की पारंपरिक कला के लिए जाना जाता है? राजस्थान का कौन सा शहर बेल बूटों की छपाई, राजस्थान का कौन सा शहर बेल बूटों की छपाई की पारंपरिक कला के लिए जाना जाता है? जयपुर, बगरू, सांगानेर, बाड़मेर। बताओ राजस्थान का कौन सा शहर बेल बूटों की छपाई की पारंपरिक कला के लिए जाना जाता है? जयपुर, बगरू, सांगानेर, बाड़मेर। जल्दी से बताओ मस्त और बिंदास तरीके से। बाड़मेर तो आपको पता है ना, बाड़मेर में दो चीजें याद रखिएगा, एक तो अजरक प्रिंट याद रखिएगा और एक मलीर प्रिंट याद रखिएगा। कहां पर? बाड़मेर में। सांगानेर में क्या है? सांगानेर में कप रंगाई छपाई, यानी रंगाई छपाई का काम, रंगाई छपाई का काम। और याद रखिएगा रंगाई छपाई का काम यहाँ पर छीपा समुदाय के लोग करते हैं, छीपा समाज के लोग। और जो छीपा समाज, इसमें भी जो नामदेव छीपे हैं, नामदेव छीपे, जो नामदेव छीपे हैं वो रंगाई छपाई में बड़े पारंगत हैं, ठीक है। आंसर देखो, सांगानेर भी जयपुर का भाग है, जयपुर जयपुर है ही सही, बगरू, पर यहाँ पर सही आंसर क्या है? बगरू। राजस्थान में बेल बूटों की छपाई, यानी कि मान लीजिए ऐसे बिल्कुल बेल बूटों की छपाई की बात कर रहे हैं, ऐसे पत्तियां बना दी गई है ना, बेल बूटों की छपाई, ठीक है। तो राजस्थान का कौन सा शहर बेल बूटों की छपाई की पारंपरिक कला के लिए जाना जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों वह जाना जाता है बगरू। छातों के लिए अम्ब्रेला, छातों के लिए प्रसिद्ध है। भाई साहब छातों की बात कर रहा है, छातों के लिए कौन सा प्रसिद्ध है बताइए? छाते के लिए क्या प्रसिद्ध है?
छातों के लिए क्या कह रहा है? छातों यानी अम्ब्रेला, अम्ब्रेला के लिए, अम्ब्रेला के लिए क्या प्रसिद्ध है? छातों के लिए प्रसिद्ध है पाली, फालना, जयपुर, सिरोही। पाली, फालना, जयपुर, सिरोही। देखो दोस्तों, बात पाली की है तो पाली में तो <coughs> क्या करना है, पाली आपके दो चीजों से पूछा जाता है। पाली में एक तो मेहंदी प्रसिद्ध है, अभी मैं जगह का नाम नहीं बता रहा, पाली सोजत पाली की। एक पाली का गुलाब हलवा, मुंह में पानी आया, पाली का गुलाब हलवा बड़ा ही टेस्टी है, पाली का गुलाब हलवा भी प्रसिद्ध है। और छाते फालना के फेमस हैं, फालना के छाते, कहाँ के छाते? फालना के छाते बड़े प्रसिद्ध हैं। कभी छाते खरीदिएगा तो बेचने वाले को पूछिएगा, बेचने वाला आपको कहता रहेगा कि फालना के प्रसिद्ध छाते हैं भैया, ठीक है। चलिए, विकास के लिए फैशन, विकास के लिए फैशन संबंधित है, विकास के लिए फैशन संबंधित है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिमाग लगाइए, रटने का क्वेश्चन नहीं है। परिधानों की नई डिजाइन तैयार करना, परिधानों की नई डिजाइन तैयार करना, फैशन विकास के लिए एक स्वतंत्र संस्थान स्थापित करना, ये एक वो है, यो कार्यक्रम है विकास के लिए फैशन। क्या? विकास के लिए fashion development, fashion for development, fashion for development यानी विकास के लिए फैशन, परिधानों की नई डिजाइन तैयार करना, फैशन डिजाइन के लिए एक स्वतंत्र संस्थान स्थापित करना, कन्या महाविद्यालयों में फैशन पाठ्यक्रम लागू करना, खादी एवं कोटा डोरिया को लोकप्रिय बनाना, खादी एवं कोटा डोरिया को लोकप्रिय बनाना। तो बताइए, विकास के लिए फैशन संबंधित है, परिधानों की नई डिजाइन तैयार करना, फैशन विकास के लिए स्वतंत्र संस्थान स्थापित करना, कन्या महाविद्यालयों में फैशन पाठ्यक्रम लागू करना। बताइए, तो इसका सही आंसर है बेटा खादी और कोटा डोरिया। बेटा कोटा डोरिया की जो साड़ी है वो केथून की प्रसिद्ध है। कोटा डोरिया की साड़ी कहाँ की प्रसिद्ध है? केथून की। इसे मलमली साड़ी, इसे मलमल साड़ी भी कहा जाता है। केथून की कोटा डोरिया को मलमल साड़ी भी कहा जाता है। इसे बनारसी साड़ी, इसे बनारसी, राजस्थान की बनारसी साड़ी के नाम से भी इसे जाना जाता है। और ये केथून, और केथून कहाँ पर है बेटा? केथून है कोटा में। केथून कहाँ पर है? कोटा में। तो यह याद रखिएगा, केथून कोटा वाला कंसेप्ट आपको अच्छे से याद रखना है। केथून कोटा वाला संबंध आपको बड़े अच्छे तरीके से याद रखना है, इसके बारे में ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे की।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से असत्य कथन है, निम्न में से असत्य, यानी ये मान लीजिए क्वेश्चन इस फ्रेमिंग के साथ बने हैं कि बिल्कुल आपको सारी चीजें याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। डूंगरपुर जिले में देवल की खान में से पारेवा पत्थर निकलता है। प्रश्न क्या है? डूंगरपुर जिले में देवल की खान से पारेवा पत्थर निकलता है। काष्ठ पर कलात्मक मूर्तियां बनाने के लिए बांसवाड़ा का तलवाड़ा गांव प्रसिद्ध है। क्या? डूंगरपुर जिले में देवल की खान में से पारेवा पत्थर निकलता है। काष्ठ पर कलात्मक मूर्तियां बनाने के लिए बांसवाड़ा का तलवाड़ा गांव प्रसिद्ध है। बांसवाड़ा के चंदूजी का गढ़ा तथा डूंगरपुर के बोडीगामा गांव में बनने वाले तीर कमान प्रसिद्ध हैं। राजस्थान को हस्तकलाओं के आगार के रूप में जाना जाता है। दोबारा देखिए, डूंगरपुर जिले में देवल की खान में से पारेवा पत्थर निकलता है। काष्ठ पर यानी लकड़ी पर कलात्मक मूर्तियां बनाने के लिए बांसवाड़ा का तलवाड़ा गांव प्रसिद्ध है। बांसवाड़ा के चंदूजी का गढ़ा तथा डूंगरपुर का बोडीगामा गांव तीर कमान बनाने के लिए प्रसिद्ध है और राजस्थान को हस्तकलाओं का आगार के रूप में जाना जाता है। इनमें से कौन सा कथन गलत है यह आपको पता करना है। इनमें से कौन सा कथन गलत है आपको इसी के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, इसमें बेटा ये कथन गलत है, कथन नंबर दो, क्योंकि काष्ठ पर कलात्मक मूर्तियां बनाने के लिए तो जगह प्रसिद्ध है बस्सी। क्या प्रसिद्ध है? बस्सी। बस्सी जयपुर में भी है, पर बस्सी ये कौन सी है? बस्सी चित्तौड़गढ़। ये बस्सी चित्तौड़गढ़ है ना, ये प्रसिद्ध है। यहाँ पर इसने बांसवाड़ा का तलवाड़ा दिया है, जो इस प्रकार ये गलत हो जाता है, तो यहाँ पर ये असत्य कथन ही तो पूछ रहा है ना, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही कथन है। ऑप्शन नंबर दो आपका बिल्कुल सही कथन है, ठीक है। चलिए, कुदरत सिंह, ओके, कुदरत सिंह की बात चलिए बेटा। कुदरत सिंह को राजस्थान की किस हस्तकला में योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से अलंकृत किया गया है? कुदरत सिंह को राजस्थान की किस हस्तकला में योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से अलंकृत किया गया है, बताइए। ब्लू पोट्री, कपड़े पर छपाई, मीनाकारी और पीतल पर मुरादाबादी काम। कुदरत सिंह को राजस्थान की किस हस्तकला में योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से अलंकृत किया गया है? ब्लू पोट्री, कपड़े पर छपाई, मीनाकारी या पीतल पर मुरादाबादी काम। तो बताइए कुदरत सिंह को किसके लिए? तो कुदरत सिंह को किया गया है बेटा कपड़े की छपाई नहीं, मीनाकारी के लिए। मीनाकारी के लिए कुदरत सिंह को पद्मश्री पुरस्कार से अलंकृत किया गया है। बिल्कुल दोस्तों, हाँ।
बिल्कुल बताइए। ठीक है, हाँ दोस्तों, बहुत खूब, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीनाकारी की कला राजस्थान में सर्वप्रथम किसके द्वारा लाई गई? मीनाकारी हो चाहे से पोटरी कला हो, ठीक है, बात एक ही है। गज सिंह, मानसिंह प्रथम, जसवंत सिंह या जयसिंह द्वितीय। मीनाकारी की कला राजस्थान में, मीनाकारी की कला राजस्थान में सर्वप्रथम किसके द्वारा लाई गई? गज सिंह, मानसिंह प्रथम, जसवंत सिंह या जयसिंह द्वितीय? बताइए भाई दोस्तों। आंसर है मानसिंह प्रथम साहब लाए। कहां से लाए? मानसिंह प्रथम साहब लाए मीनाकारी। कौन लाए? मानसिंह प्रथम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए। ओके, और अच्छी डिटेल के साथ प्रश्न पूछा गया है आपको, और शानदार वाला क्वेश्चन पूछा गया है कि राजा मानसिंह आमेर में मीनाकारी की कला को प्रारंभ करने के लिए पांच कारीगर किस स्थान से लाए? ठीक है ना, हाँ, पांच कारीगर किस स्थान से लाए? अच्छा क्वेश्चन है। मानसिंह आमेर में मीनाकारी की कला को प्रारंभ करने के लिए पांच कारीगर कहां से लेकर आए? तो देखिए पांच कारीगर कहां से लेकर आए, यही बात चल रही है। बताओ जल्दी से। दिल्ली, बुरहानपुर, वाराणसी या लाहौर? दिल्ली, बुरहानपुर, वाराणसी या लाहौर, बताइए। दिल्ली, बुरहानपुर, वाराणसी, लाहौर। बिल्कुल सही आंसर है दिल्ली। क्या सोचा लाहौर से? अरे बावड़ो दिल्ली से लाए। कला लाहौर से, पर ये जो कारीगर लाए वो दिल्ली से लाए। संत मावजी, संत मावजी ने किस बोली में कृष्ण लीलाओं की रचना की? अच्छा, संत मावजी ने किस बोली में, अब आप यहां से एक चीज पकड़ सकते हैं कि संत मावजी का संबंध कहां से रहा है, संत मावजी का संबंध किस क्षेत्र से रहा है। कल वाली क्लास में मैंने संत मावजी के बारे में आपको अच्छे से बताया था, तो आप मुझे आज वाली क्लास में ये बताइए कि संत मावजी ने किस बोली में। दोस्तों देखो, ऐसी बात चली थी कि दो जिले डूंगरपुर बांसवाड़ा, ठीक है। तो अब बताओ इसको क्या आंसर सीधा सीधा आ गया, देवड़ावाटी, खेराड़ी यानी कि बागड़ी। संत माऊजी ने किस बोली में कृष्ण लीलाओं की रचना की? तो बागड़ी बोली में कृष्ण लीलाओं की रचना अगर किसी ने की तो वो कौन थी? तो कृष्ण संत माऊजी ने किस बोली में कृष्ण लीलाओं की रचना की? तो बागड़ी बोली में कृष्ण लीलाओं की क्या की बेटा? रचना की। ठीक है, क्लियर है यहां तक मामला? कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई समस्या नहीं है ना? होनी भी नहीं चाहिए। बिल्कुल हम धूमधाम से दीपावली का त्योहार मना रहे हैं। अभी पांच दिवसीय दीपावली के त्योहार में आज अंतिम दिन है, इसकी भी आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं, सभी भाइयों सभी बहनों को बिल्कुल ढेरों शुभकामनाएं। आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, जीवन की हर सफलता प्राप्त करें और अपने माता पिता, अपने गुरुजनों और देश का नाम जरूर रोशन करें। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी मारवाड़ी की उपबोलियां हैं? निम्न में से कौन सी मारवाड़ी की उपबोलियां हैं? निम्न में से कौन सी मारवाड़ी की, मारवाड़ी बेटा, मेवाड़ी, बागड़ी, शेखावाटी, बीकानेरी, खेराड़ी, नागौरी, देवड़ावाड़ी, गोटवाड़ी, टटकी, थली। बताइए निम्न में से कौन सी है, बताइए जल्दी जल्दी। निम्न में से कौन सी मारवाड़ी की उपबोलियां हैं? बिल्कुल भैया ये सारी की सारी बोलियां ही मारवाड़ी की उपबोलियां हैं, यानी कि उपरोक्त सभी आंसर बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सी मारवाड़ी की उपबोलियां हैं? तो मेवाड़ी, बागड़ी, शेखावाटी, बीकानेरी, खेराड़ी, नागौरी, देवड़ावाटी, गोड़वाड़ी, टटकी और थली, सभी की सभी क्या हैं? मारवाड़ी की उपबोलियां हैं। सभी की सभी क्या हैं? सभी की सभी मारवाड़ी की उपबोलियां हैं दोस्तों। चलिए, नरपति नाल्ह ने बीसल देव रासो की रचना राजस्थानी की किस बोली में की? नरपति नाल है, नरपति नाल ने बीसल देव रासो, बीसल देव का संबंध है विग्रह राज चतुर्थ से, बीसल देव से संबंध है विग्रह राज चतुर्थ का। विग्रह राज चतुर्थ कहाँ का शासक है बेटा? अजमेर का शासक है। कहाँ का शासक है? अजमेर का शासक है। इसी विग्रह चतुर्थ ने हरि केली नाटक, हरि केली नाटक की रचना की। हरि केली नाटक की क्या की बेटा? रचना की। ठीक है, हरि केली नाटक की जो पंक्तियां हैं ना, हरि केली नाटक की जो पंक्तियां हैं वो दो जगह लिखी हुई हैं। एक तो कहां पर? अढ़ाई दिन के झोपड़े, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहां पर है? राजस्थान की प्रथम मस्जिद है अजमेर में है। और एक ब्रिस्टल इंग्लैंड में, कहां पर है? ब्रिस्टल में। और ब्रिस्टल कहां पर है? इंग्लैंड में, राजा राम मोहन राय की उस पर। तो ब्रिस्टल इंग्लैंड और अढ़ाई दिन के चौपड़े में यहाँ लिखी हुई है। यहाँ पर बताइए गोड़वाड़ी, मेवाड़ी, खेराड़ी, हाड़ौती, गोड़वाड़ी, मेवाड़ी, खेराड़ी और हाड़ौती, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है बेटा गोड़वाड़ी।
इसमें गोडवाड़ी में, किसमें किया लाडले? गोडवाड़ी में यह काम किया किसने? यहां पर, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन सी गोडवाड़ी की उपबोली है? निम्न में से कौन सी गोडवाड़ी की, यानी गोडवाड़ी की पूछ ली है कि निम्न में से कौन सी गोडवाड़ी की उपबोली है? क्या बालवी, खणी, महाहड़ी और उपरोक्त सभी? निम्न में से कौन सी गोडवाड़ी की उपबोली है? बताइए, जल्दी से बताइए, शानदार सेशन है, जबरदस्त वाला। निम्न में से कौन सी गोडवाड़ी की उपबोली है? बालवी, खणी, महाहड़ी और उपरोक्त सभी। बताइए जल्दी से, हाँ जल्दी जल्दी बताइए जबरदस्त तरीके से। निम्न में से कौन सी गोडवाड़ी की उपबोली है? तो देखिए बालवी भी है, खणी भी है, महाहड़ी भी है, यानी कि उपरोक्त सभी वाला आंसर सही है। कैसा आंसर सही है? उपरोक्त सभी इसका सही जवाब होगा, उपरोक्त सभी इसका बिल्कुल परफेक्ट जवाब रहने वाला है। चलिए मूमल, देखिए मूमल, ढोला मरवण, मूमल, ढोला मरवण, राजरूपक इत्यादि काव्य किस भाषा में रचित हैं? मूमल, ढोला मरवण आदि काव्य किस भाषा में रचित हैं बताइए। हाँ जल्दी से। मूमल, ढोला मरवण, अगर आपको राजरूपक के बारे में ध्यान नहीं है, ढोला मरवण भाई साहब इसका संबंध भी जैसलमेर से, और इसके जो ढोला मारू का गीत है वो सिरोही में मुख्य रूप से गाया जाता है, ठीक है। मूमल का गीत जैसलमेर में गाया जाता है, कहाँ गाया जाता है? जैसलमेर में गाया जाता है। अब यहाँ पर मेवाड़ी तो क्या हो गया, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा वाला भाग, हाड़ौती, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, मेवात में अलवर, धौलपुर वाला, अलवर भरतपुर वाला कुछ हिस्सा। तो यहाँ पर आंसर है क्योंकि जैसलमेर किस तरफ इंडिकेशन कर रहा है हमें, जैसलमेर हमें जहां जोड़ने की कोशिश कर रहा है ना, वो है बेटा मारवाड़ी। कुछ प्रश्नों के जवाब तो आप वैसे भी निकाल पाएंगे, कुछ प्रश्नों के जवाब तो आप वैसे भी निकाल पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा संप्रदाय, निम्न में से कौन सा संप्रदाय नाथमल, संतमल, बताइए निम्न में से कौन सा संप्रदाय नाथमल संतमल के मध्य की कड़ी, नाथमल और संतमल के मध्य की कड़ी, कौन सा संप्रदाय? नाथ और संत, ठीक है, लालदासी संप्रदाय, विष्णोही संप्रदाय, निरंजनी संप्रदाय या रामानुज या कौन सा राम स्नेही संप्रदाय, ठीक है, बताइए जल्दी से बताइए। नाथ और संत, नाथ मत, नाथमल और संतमल के मध्य की कड़ी, लालदासी, विष्णोही, निरंजनी और रामस्नेही, बताइए जल्दी से बताइए फटाफट।
तो यह है बेटा निरंजनी संप्रदाय। तीखी पहाड़ी पर कठोर तपस्या करी, कल की क्लास में था ये प्रश्न, तीखी पहाड़ी पर कठोर तपस्या करी, उनका संबंध किससे था? तो उनका संबंध था निरंजनी संप्रदाय से, ठीक है। राम स्नेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ है बेटा कहां पर? शाहपुरा में। शाहपुरा कहां पर है? भीलवाड़ा में। यहां पर धुलंडी के दिन फूल डोल मेला, धुलंडी के दिन फूल डोल मेला भरता है। धुलंडी कब मनाई जाती है? तो धुलंडी क्या चैत्र के महीने में मनाई जाएगी? बिल्कुल। कब? चैत्र के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा को, यानी चैत्र के महीने की शुरुआत जब होगी उस दिन धुलंडी मनाई जाएगी, याद रखिएगा। तो आंसर हो गया आपका निरंजनी संप्रदाय और रामस्नेही संप्रदाय शाहपुरा भीलवाड़ा। और क्या करते हैं ये, इनके द्वारा फूलडोल मेले का आयोजन किया जाता है। कानपानाथ किस संप्रदाय से संबंधित है? कानपानाथ, कानपानाथ, कानपानाथ में कालबेलिया, कानपानाथ को ज्यादा अपनाने वाले व्यक्ति हैं कालबेलिया समाज के लोग। कालबेलिया समाज के लोग कानपानाथ संप्रदाय को बहुत ज्यादा मानते हैं। और ये जो कानपानाथ संप्रदाय है किससे संबंधित है, यानी किस संप्रदाय का उप संप्रदाय है, किस संप्रदाय का भाग कानपानाथ है? शाक्त संप्रदाय, नाथ संप्रदाय, वैष्णव संप्रदाय या रामानुज संप्रदाय? बताइए कानपानाथ किस संप्रदाय से संबंधित है? शाक्त संप्रदाय, नाथ संप्रदाय, वैष्णव संप्रदाय या रामानुज संप्रदाय? तो बताइए कानपानाथ किस संप्रदाय से संबंधित है? तो कानपानाथ मेरे चांद के टुकड़ों संबंधित है किससे? नाथ संप्रदाय से। नाथ संप्रदाय से। नाथ संप्रदाय की बात आई तो नाथ संप्रदाय की आपको राजस्थान में मुख्य पीठ पूछ ली जाए, राजस्थान में मुख्य पीठ कहाँ पर है? तो राजस्थान में मुख्य पीठ दोस्तों एक तो है महामंदिर। मुख्य पीठ कहाँ पर है? महामंदिर में। ये महामंदिर कहाँ पर है? जोधपुर में, ठीक है। एक है राता डूंगा, एक कहाँ पर है बेटा? राता डूंगा। और राता डूंगा कहाँ पर है? राता डूंगा है आपके पुष्कर में। राता डूंगा कहाँ पर है? पुष्कर में। और पुष्कर कहाँ पर है? जयपुर में। आपसे पूछ लिया जाए ढूंढाड़ का पुष्कर, क्या ढूंढाड़ का पुष्कर कहाँ पर है? तो ढूंढाड़ का पुष्कर पूछ लिया जाए तो आंसर दीजिएगा जमवा रामगढ़। कहाँ पर है? जमवा रामगढ़ में। जमवा रामगढ़ कहाँ पर है? जयपुर में, जहां पर जमवाए माता का मंदिर है। जमवा रामगढ़ जयपुर में, जहां पर जमवाए माता का मंदिर है, यह याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। गलती करेंगे आप इस प्रश्न में, मुझे पता है, हाँ बिल्कुल गलती करेंगे, बताइए।
नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है बताइए, फटाफट फटाफट बताइए। बिल्कुल दोस्तों ए बी, हम्म बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आने वाली एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? गोरखनाथ, नाथमुनि, भरतहरि और रमानाथ। तो नाथ संप्रदाय के बेटा गोरखनाथ नहीं है, नाथ मुनि है। कौन है? नाथ मुनि है। नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? तो नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक है मेरे प्यारे दोस्तों नाथ मुनि। संत दादू की मृत्यु, संत दादू जी की मृत्यु किस स्थान पर हुई? संत दादू जी की मृत्यु किस स्थान पर हुई? सांबर में, भीलवाड़ा में, नारायणा में या पुष्कर में? बताइए संत दादू जी की मृत्यु किस स्थान पर हुई, जल्दी से बताएं। सांभर, भीलवाड़ा, नारायणा, पुष्कर। सांबर, भीलवाड़ा, नारायणा और पुष्कर। बताओ दोस्तों जल्दी से फटाफट। संत दादू जी की मृत्यु, तो संत दादू जी की मृत्यु कहाँ हुई? नारायणा में हुई। नारायणा कहाँ पर है बेटा? जयपुर में हुई। और नारायणा में इनको एक भेराना की पहाड़ियों में, भेराना की पहाड़ियों में एक गुफा में इनके शरीर को छोड़ दिया गया और इस गुफा को वर्तमान में दादू खोल के नाम से, किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? दादू खोल के नाम से जाना जाता है। आंसर होगा नारायणा। आंसर क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल नारायणा इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए, जम्भेश्वर जी की वाणी को निम्न में से क्या कहा जाता है? जम्भेश्वर, जम्भेश्वर जी की वाणी को निम्न में से क्या कहा जाता है बताइए। जम्भेश्वर जी की वाणी को निम्न में से क्या कहा जाता है? गुरुवाणी, शब्दवाणी, वेदवाणी, उपयुक्त सभी। जम्भेश्वर जी की वाणी को निम्न में से क्या कहा जाता है? गुरुवाणी, शब्दवाणी, वेदवाणी, उपयुक्त सभी। जम्भेश्वर जी की वाणी को, गुरु जम्भेश्वर है ना, भगवान जम्भेश्वर, जम्भेश्वर जी की वाणी को क्या कहा जाता है?
बताइए। हाँ बिल्कुल उपयुक्त सभी, बिल्कुल सही है। जम्बेश्वर जी की वाणी है ना, जम्बेश्वर जी की वाणी को गुरुवाणी भी कहा जाता है, शब्दवाणी भी कहा जाता है और वेदवाणी भी कहा जाता है। तो जम्बेश्वर जी की वाणी को गुरुवाणी, शब्दवाणी और वेदवाणी तीनों चीज कही जाती है, यह आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए, सन्यासियों के सुल्तान के उपनाम से किसे जाना जाता है? सन्यासियों के सुल्तान यानी सन्यासियों के सुल्तान, सन्यासियों के सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है बताइए। सन्यासियों के सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को, हमीद उद्दीन नागौरी जी को, पीर हाजी निजामुद्दीन जी को या गुलाम खां को? बताइए। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, हमीद उद्दीन नागौरी, पीर हाजी निजामुद्दीन या गुलाम खां। सन्यासियों के सुल्तान के उपनाम से किसे जाना जाता है? सन्यासियों के सुल्तान के उपनाम से किसे जाना जाता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, हमीद उद्दीन नागौरी, पीर हाजी निजामुद्दीन और गुलाम खां। बताइए। अच्छा प्रश्न है। सन्यासियों के सुल्तान हमीद उद्दीन नागौरी साहब को, हमीद उद्दीन नागौरी साहब को सन्यासियों के सुल्तान के रूप में जाना जाता है। चलिए, तो संत पीपा के स्मरण के रूप में बना, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। संत पीपा के स्मरण के रूप में बना पीपावट का वृहद मठ कहां पर स्थित है भाई? देखो चारों ऑप्शन ही राजस्थान से संबंधित नहीं है, चारों ऑप्शन ही राजस्थान से संबंधित नहीं है। बताओ ये, मथुरा, द्वारका, वृंदावन या गोकुल। संत पीपा के स्मरण के रूप में पीपावट का वृहद मठ, संत पीपा के स्मरण के रूप में पीपावट का वृहद मठ कहाँ स्थित है? मथुरा, द्वारकापुरी, वृंदावन या गोकुल। पीपावट का वृहद मठ, मथुरा, द्वारकापुरी, वृंदावन, गोकुल। बताइए। मथुरा, द्वारकापुरी, बिल्कुल, जय द्वारका, आइए कभी द्वारका। तो द्वारकापुरी में संत पीपा के स्मरण के रूप में बना पीपावट का वृहद मठ कहाँ स्थित है? वह है दोस्तों द्वारकापुरी में। चलिए, अल्बर्ट हॉल से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? अल्बर्ट हॉल से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? इसके कारीगर चंदन व तारा हैं। इसमें जयपुर महाराजाओं के चित्र चित्रित हैं। इसमें राजस्थान का सबसे पुराना या प्रथम संग्रहालय स्थित है। यह महल भारत की भारत व अरबी शैली में निर्मित है। सभी कथन सही हैं। ये पूछ रहा है कौन सा कथन असत्य है और आपको बताना है इसका क्या सीन होगा, बताइए। हाँ बिल्कुल जवाब आपको मिल गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल मिल गया होगा जवाब। अल्बर्ट हॉल से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? इसके कारीगर चंदन व तारा हैं। इसमें जहाजपुर महाराजाओं के चित्र चित्रित हैं। इसमें राजस्थान का सबसे पुराना या प्रथम संग्रहालय स्थित है। यह महल भारत व अरबी शैली में निर्मित है और सभी कथन सही हैं। ऑल सेंटेंस आर राइट, सभी कथन सही हैं। बताइए, तो बिल्कुल सही है, सभी कथन यहाँ पर सही हैं। इसके कारीगर चंदन व तारा हैं। इसने जयपुर महाराजाओं के चित्र चित्रित हैं। राजस्थान का सबसे पुराना व प्रथम संग्रहालय, ये अलग से भी क्वेश्चन बन सकता है कि राजस्थान का सबसे पुराना या प्रथम संग्रहालय कौन सा है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? अल्बर्ट हॉल हो जाएगा। यह महल भारत व अरबी शैली में निर्मित है, भारतीय शैली व अरबी शैली में निर्मित है, यह भी आपको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। सामोद का महल कहां पर स्थित है? सामोद महल, सामोद महल कहां पर स्थित है? देखिए सामोद के पास में एक मंदिर है, सामोद में वीर हनुमान मंदिर। क्या स्थित है? सामोद में स्थित है वीर हनुमान मंदिर। वीर हनुमान मंदिर है ना, इस वीर हनुमान मंदिर पर रोपवे, कौन सा रोपवे, कौन से क्रम का? फोर्थ, राजस्थान का चौथा रोपवे है, याद रखिएगा, राजस्थान का चौथा रोपवे सामोद वीर हनुमान मंदिर पर। यहाँ पर जयपुर, अलवर, चोमू, जमवा, रामगढ़। तो अगर यहाँ पर जयपुर भी दिया है और यहाँ पर चोमू भी दिया है ना, तो कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं करना है। यहाँ पर क्या जयपुर भी दिया है और चोमू भी दिया है, तो कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं करना है। पहले जो जितना नजदीक है, जैसे कि मान लीजिए सामोद, सामोद के बाद चोमू, चोमू के बाद जयपुर और जयपुर के बाद राजस्थान, ठीक है। तो इसी प्रकार यहाँ पर जो आंसर होगा वो आपका होगा चोमू, ठीक है। क्या आंसर होगा? चोमू, क्योंकि चोमू सामोद के ज्यादा निकट है, जयपुर उसके बाद है, ठीक है। चलिए वेरी गुड। हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं? अभी जो पटवारी का पेपर आया था उसमें क्वेश्चन आया था कि हवा महल का निर्माण प्रताप सिंह ने करवाया, कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखिए हवा महल प्रताप सिंह ने करवाया, यह पांच मंजिला भवन है, एक स्टेटमेंट ये था, इसमें जाली झरोखों की संख्या आठ एक हजार तिरपन, सॉरी जाली झरोखों की संख्या एक हजार तिरपन, यही स्टेटमेंट गलत था, क्योंकि हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं? हवा महल में नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं? हवा महल में नौ सौ तिरपन खिड़कियां देखने को मिलेंगी आपको। तो हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं? हवा महल में नौ सौ तिरपन, नाइन फाइव थ्री, नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। बिना नींव का दुनिया का सबसे बड़ा महल, बिना नींव का दुनिया का सबसे बड़ा महल, बिना नींव का दुनिया का सबसे बड़ा महल पूछा जा रहा है, तो बिना नींव का दुनिया का सबसे बड़ा महल बताइए। हाँ <coughs> बिना नींव का, देखिए बिना नींव का, बिना बिना नींव का दुर्ग तो है गागरोन दुर्ग, और गागरोन दुर्ग कहां पर है? झालावाड़ में। यहां पूछ रहा है बिना नींव का दुनिया का सबसे बड़ा महल, मुबारक महल, जूनागढ़ महल, हवा महल, अल्बर्ट हॉल। मुबारक महल बेटा टोंक में है, जूनागढ़ महल बेटा बीकानेर में है, अल्बर्ट हॉल बेटा जयपुर में है, हवा महल भी बेटा जयपुर में है, और इसका सही आंसर भी सी है। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर भी क्या है? सी, यानी कि हवा महल इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर है। क्या बिना नींव का दुनिया का सबसे बड़ा महल हवा महल है। हवा महल कितने मंजिला इमारत है? यानी कि ये मान लीजिए कृष्ण के मुकुट के समान है, तो कितने मंजिला है ये पूछ रहा है। कितने मंजिला है? पांच मंजिला है। नाम देखते हैं, शरद मंदिर या प्रताप मंदिर। देखिए इसको ऐसे पढ़ लेते हैं, कितने मंजिला है? एक, दो, तीन, चार और पांच। कितने मंजिला है? पांच मंजिला है। कितने मंजिला है? और ये भगवान श्री कृष्ण के मुकुट के समान दिखाई देता है, भगवान श्री कृष्ण के मुकुट के समान दिखाई देता है, याद रखिएगा, ठीक है। शरद मन, शरद मंदिर, प्रताप मंदिर, हवा मंदिर, है ना, प्रकाश मंदिर, ऐसी सारी चीजें आपको याद रख, विचित्र मंदिर, तो ये इसके क्या है? नाम है। तो यहाँ पर आंसर है हवा महल कितने मंजिला है? हवा महल पांच मंजिला इमारत है। कितने मंजिला इमारत है? हवा महल पांच मंजिला इमारत है। निम्नलिखित में से राजस्थान के किस क्षेत्र में अली बख्शी ख्याल संबंधित है? अली बख्श की ख्याल, अली बख्शी ख्याल राजस्थान के किस में अली बख्शी ख्याल, अली बख्शी, अली बख्शी ख्याल। और इस ख्याल का जो प्रवर्तक था ना, उसका नाम भी अली बख्श था। इस ख्याल का जो प्रवर्तक है उसका नाम भी क्या है? अली बख्श है। इस ख्याल का जो प्रवर्तक है उसका नाम भी क्या है? अली बख्श है। याद रखिएगा, इसका आंसर है अलवर। अली बख्शी ख्याल अलवर, ऐसे अली बख्शी अलवर और अली बख्शी ख्याल, और प्रवर्तक भी कौन है? अली बख्श है, यह याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। हेला ख्याल, हेला ख्याल लोक संगीत राजस्थान के किस क्षेत्रों में संबंधित है? हेला का मतलब होता है लंबी टेर लगाना। ओ कालिया की मम्मी आजा, लंबी टेर लगाना। क्या लगाना? लंबी टेर लगाना क्या कहलाता है? हेला ख्याल, लंबी टेर लगाना। सीकर, झुंझुनू, दौसा, सवाई माधोपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और डूंगरपुर, बांसवाड़ा। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा दौसा सवाई माधोपुर। दौसा सवाई माधोपुर में हेला की ख्याल प्रसिद्ध है। गोपामीणा, कालूकीर, कानगुजरी, मियावंड व नाहर आदि क्या है? गौरी के पात्र जो नृत्य में निपुण है, छोटी नाटिकाएं हैं जिनका मंचन गौरी उत्थान में किया जाता है। गौरी उत्सव के पात्र है जो वाद्य यंत्र बजाते हैं और गौरी नाट्य के प्रमुख वाद्य यंत्र हैं। तो कालूकीर, कानगुजरी, मियावंड आदि क्या है बताइए, बताइए। गौरी के पात्र तो यह है, छोटी नाटिकाएं हैं जिनका मंचन गौरी उत्थान में किया जाता है। राजस्थान का कौन सा लोकनाट्य मेरू नाट्य के नाम से, मेरू नाट्य, राजस्थान का कौन सा लोकनाट्य मेरू नाट्य जाना जाता है? तो गौरी लोकनाट्य राजस्थान का मेरू नाट्य कहलाता है, जो शिव भस्मासुर की कथा पर आधारित है। शिव भस्मासुर की कथा पर आधारित, शिव भस्मासुर की कथा पर आधारित है, किसे कथा पर आधारित है, ठीक है। चलिए, झामट्या बात लोक भाषा में कविता बोलता है और खटखटिया उसको दोहराता है, बीच बीच में जोकर का काम करता है। पात्र झामटिया व खटखटिया किससे संबंधित है? गौरी से, हेला से, कुचामणी से या गेर से? बताइए जल्दी से क्या आंसर होगा। तो जल्दी से बिल्कुल क्लियर है, गौरी नृत्य से संबंधित है। तो दोस्तों बिल्कुल आज के लिए इतना ही। मेरे चांद के टुकड़ों बिल्कुल आपकी क्लासें अनवरत चल रही हैं, बिल्कुल छुट्टियों में भी आपकी क्लासें बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं हुई। हम बिल्कुल आपके लिए उतना सब कुछ करेंगे जितना हम कर पा रहे हैं। तो बिल्कुल आपको भैया दूज की पुनः ढेरों शुभकामनाएं। संध्या का समय है, बिल्कुल कल से वापस अपनी पढ़ाई में लग जाइएगा। कल रविवार का दिन है तो कोई दिक्कत लेने वाली बात आपको नहीं होनी चाहिए। हो सकता है कल का अवकाश भी रहे। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, राम राम।